Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet brains आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लेकर आता है, यानी कि यहाँ पर मिलने वाले सभी वीडियोस के लिए आपको किसी तरह का कोई पेमेंट नहीं करना और कंटेंट तो आपको उम्दा क्वालिटी का दिया ही जा रहा है। तो इस फ्री एजुकेशन का पार्ट बने रहिए और आसानी से अपनी पढ़ाई कंप्लीट करते रहिए। आते हैं आज के वीडियो पे। आज का हमारा वीडियो है class 10th Hindi course A की बुक है kshitij भाग 2, इसके काव्य खंड का अध्याय है संगतकार। इसके आज हम करा रहे हैं most important questions, तो जरा ध्यान दीजिएगा। क्लास 10th में हमारे दो कोर्स चलते हैं, Course A और बी। तो आज हम जो करा रहे हैं वो Course A में है। Course A में हमारी दो बुक चलती हैं, kshitij भाग 2 और कृतिका भाग 2। उसी तरह कोर्स बी में हमारी बुक चलती है स्पर्श भाग 2 और संचयन भाग 2। जैसे कि आज Course A करा रहे हैं तो kshitij बुक है। kshitij जो हमारी बुक है वो दो खंडों में विभक्त है, काव्य खंड और गद्य खंड। आज जो हम करा रहे हैं वो है काव्य खंड। काव्य खंड का अध्याय है संगतकार। संगतकार संगतकार क्या होता है? जैसे जब कहीं पर महफिल जमी होती है, अर्थात संगीत की महफिल जमी होती है, तो एक मुख्य संगीतकार होता है जो गायन करता है, गाता है। अब उसके पीछे उसके सुर में सुर मिलाने वाले बैकग्राउंड में कई लोग होते हैं जो गाते हैं, ठीक है। जिसे जैसे एक मेन होता है, आप लोग देखते हो प्लेबैक सिंगर होता है, तो वो मेन गा रहा है, उसके बाद में उसके कोरस में कई लोग मिलाते हैं, तो वो संगतकार उन्हीं कोरस में होता है, ठीक है। तो आपको बता समझ में आ गया ना कि कौन होता है। अब वो संगतकार कैसे होता है, वो अच्छा गायक होता है मगर तब भी जो है मुख्य गायक से अपनी ऊंची आवाज़ नहीं करता, तो उसकी इम्पोर्टेंस के बारे में इस कविता में हमारे सामने मंगलेश डबराल जी ने बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें रखी थी। तो इसका हमने पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन यानी कि लाइन से हर एक लाइन का अर्थ समझा है, व्याख्या करी हुई है। फिर उसके बाद हमने क्या किया, हमने एनसीईआरटी सोल्यूशन किया, उसके बाद आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हुए, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन हुआ। तो आज इतना सब करने के बाद हम लेकर आए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये टोटली इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं वो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेंगे। अब चूंकि ये काव्यखंड का है तो एग्जाम में पूछे जा रहे जितने भी क्वेश्चन इससे संबंधित आएंगे वो आपके लघुत्तरीय प्रश्न रहेंगे, जिसके लिए आपको वो वर्ड लिमिट दी जाएगी 25 टू 30, ठीक है। तो इससे ज़्यादा आपको लंबे क्वेश्चंस नहीं करने हैं। दूसरी चीज़ ये ध्यान रखनी है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कह रही हूँ इसमें पिछले कुछ टाइम से यानी कि कुछ पिछले कुछ सालों से पूछे गए प्रश्न भी हैं जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हैं, तो इनको बहुत ध्यान से करेंगे। चूंकि ये काव्य खंड का है तो किसी भी काव्य खंड के क्वेश्चन आंसर्स करने से पहले आपको जो ध्यान रखने वाली बात है कि इसको आप बहुत अच्छे से हर एक चीज़ को देखेंगे कि जैसे कविता की लाइन होती है उसका क्या अर्थ है, उसके पीछे छिपे हुए भाव क्या हैं, क्या कहना चाहते हैं कवि, सभी कुछ। हम्म आज है अभी प्रश्न संख्या एक। अब यहाँ पर आप देख रहे हो एक ही जैसे दो क्वेश्चन दिए गए हैं। क्या है? मुख्य गायक का स्वर कैसा होता है? मुख्य गायक के स्वर का साथ देती संगतकार की आवाज़ कैसी होती है और क्यों? इसी से मिलता जुलता है, मुख्य गायक और संगतकार की आवाज़ में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो मुख्य गायक की आवाज़ कैसी होती है? वो तान लगाता है, वो खुली आवाज़ होती है, जबकि संगतकार की आवाज़ जो रहती है वो दबी रहती है, क्योंकि वो है उसे अब उसकी मजबूरी होती है कि वो मुख्य गायक से ऊंची अपनी आवाज़ नहीं ले जा सकता है, इसलिए वो दबी दबी आवाज़ के साथ संगतकार के साथ होता है। मुख्य गायक की आवाज़ गंभीर, दमदार एवं प्रभावी होती है। इसके विपरीत संगतकार की आवाज़ मुख्य गायक की आवाज़ की तुलना में कमज़ोर और कप कपाती हुई होती, कांपती हुई होती, क्योंकि उसे एक तरीके से डर होता है कि उसकी आवाज़ कहीं मुख्य गायक की आवाज़ से तेज ना हो जाए, इसलिए वो अपनी आवाज़ को दबाता है, इसलिए उसकी आवाज़ में वो कपकपाहट होती है, क्योंकि वह अपने स्वर को मुख्य गायक के स्वर से नीचा रखना चाहता है, इसीलिए उसमें आवाज़ में कांपती है। किंतु मुख्य गायक की तरह संगतकार की आवाज़ में मिठास भरी होती है। जैसे मुख्य गायक है बहुत सुर में गाता है, बहुत अच्छा गाता है, उसी तरीके से संगतकार की आवाज़ में भी वो सारे गुण होते हैं, लेकिन चूंकि वो उसका साथ दे रहा है इसलिए अपनी जो आवाज़ है उसकी क्वालिटी जो है ज़्यादा नहीं बढ़ाता कि अगर हम ज़्यादा बढ़ा देंगे तो महफिल किसकी है, मुख्य गायक की है, और उसकी आवाज़ उससे ऊंची हो जाएगी। तो वो अपनी आवाज़ की क्वालिटी की हमेशा कम रखती है, रखता है ताकि उसकी आवाज़ ऊंची नहीं होने पाए। संगतकार कदम कदम पर मुख्य गायक के स्वर में स्वर मिलाकर गायन को प्रभावशाली तथा सफल बनाता है। बहुत जगह ऐसा होता है कि जहां मुख्य गायक की आवाज़ कमज़ोर पड़ जाए व सुरों से भटक जाए, कुछ कभी-कभी ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं, तो उस सिचुएशन में क्या करता है ये हमारा संगतकार उस पूरी सिचुएशन को संभाल लेता है। जहाँ पर वो सुरों से भटका वहाँ वो सुरों पर ले आता है, जहाँ वो बहुत ऊंची तान लगा रहा है तो उसकी तान अगर कहीं पे गला बैठ रहा है या कुछ हो रहा है तो अपनी तान के साथ उसको संभाल लेता है। तो यहाँ पर संगतकार क्या है, मुख्य गायक की आवाज़ जहाँ प्रभावशाली दमदार है, वहीं संगतकार की आवाज़ कमज़ोर कांपती हुई लेकिन मुख्य गायक की आवाज़ को सपोर्ट करती हुई है। प्रश्न संख्या दो है, संगतकार कविता में कवि ने अंतरे को जटिल तान का जंगल कहा है, गायक उसमें कैसे खो जाता है। अब क्या ध्यान देखिए, जो अंतरा होता है, अंतरा मतलब जैसे हम गाना लिखते हैं ना तो पहले फर्स्ट पैरा होता है वो मुखड़ा कहलाता है, फिर उसके बाद के जो दो होते हैं पैराग्राफ या तीन हुए या एक हुआ, जो भी हुआ वो कहलाता है अंतरा। अब अंतरे की जटिल तान में, क्योंकि जब अंतरे मेन जो गीत होता है उसमें अंतरे में वो मेन तान को ऊंचा नीचा ज़्यादा करता है, तो उस कंडीशन में क्या होता है उस तान में वो कहीं ना कहीं उलझ जाता है। तो वही चीज़ बोला, अंतरे की जटिल तान को जंगल कहा है क्योंकि उसमें स्वर बहुत ऊंचे नीचे होते हैं और बहुत घने घने, जैसे जंगल होता है ना, घने में कहीं ऊपर गया कहीं नीचे गया, कहीं बहुत घना जंगल है, कहीं झाड़ियाँ हैं, तो हमारे भटकने का डर रहता है। उसी तरीके से वहाँ पे भी ताने इतना ऊपर नीचे करती हैं कि गायक के भटक जाने का डर होता है, क्योंकि वो किस तान से शुरू किया था, किस तान पे पहुंच गया, फिर कहाँ पहुंच गया, फिर कहाँ पहुंच गया, तो इतने ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स होते हैं कि वो उसमें खोने का डर रहता है, इसीलिए उसे जंगल का स्वरूप बताया गया है। नेक्स्ट क्या है, देखिए क्वेश्चन, संगतकार कविता के संदर्भ में बताइए कि अंतरे की जटिल तानों के जंगल का क्या अभिप्राय है। अब यहाँ पे बताना है कि जो ज, ज, अंतरे को जटिल तानों का जंगल कहा है, अब इससे वो कहना क्या चाहते हैं, तानों का जंगल से उनका क्या तात्पर्य है। प्रायः बंदिशों यानी गीतों के अंतरे में स्थायी की अपेक्षा ऊंचे स्वर प्रयोग में लाए जाते हैं। स्थायी मतलब होता है स्टेबिलिटी, जहां पर आवाज जो सुर है वो बराबर स्टेबल चल रहे होते हैं। लेकिन अंतरे में क्या होता है, ऊंचे हो जाते हैं, नीचे हो जाते हैं, फिर ऊंचे हो जाएंगे, फिर नीचे हो जाएंगे। तो अंतरे की प्रस्तुति के दौरान ऊंचे नीचे स्वरों वाले कठिन कठिन सरगमों पर आधारित ताने भी प्रस्तुत की जाती हैं, यानी कि ऊंचे नीचे तान की जो सरगमें हैं वो प्रस्तुत की जाती हैं। मैंने बताया ना, ऊंचा है नीचा है और उनसे उन्हीं पे ही सरगम चल रही होती है, तो ऐसी ताने प्रस्तुत की जाती हैं। कवि ने अंतरे के विस्तार में कठिन से कठिन तानों के अधिकाधिक प्रयोग किए जाने के कारण ही अंतरे को जटिल तान का जंगल कहा है, जिसमें गायक खो जाता है, क्योंकि उसमें ज़्यादा ये कठिन ताने इस्तेमाल करी जा रही हैं। और कठिन में क्या होता है भाई, हम अगर एक फ्लो में गा रहे हैं तो गाते चले जाते हैं, ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है तो क्या होता है, हम उलझ के रह जाते हैं। अंतरे के इसी विस्तार के क्रम में जब गायक सरगम को लांघता हुआ अनहद नाद में ऐसे संसार में चला जाता है जहां उसे स्वयं दूसरों और स्वयं और दूसरों के होने का आभास ही नहीं रहता। तो कहने का तात्पर्य क्या है, जब वो अंतरे में ऊंची ताने लगाता है तो उन ऊंची तानों में इतना खो जाता है कि उस समय वो कहाँ बैठा है, किसके सामने बैठा है, वो खुद कौन है, वो खो जाता है, क्योंकि वो खुद एक संगीत की साधना कर रहा है, तो उसे ये सब चीज़ें याद ही नहीं रहती हैं। प्रश्न संख्या तीन है, जब मुख्य गायक अंतरे की जटिल तानों में खो जाता है तब संगतकार अपने कर्तव्य को कैसे पूरा करता है। अब क्या होता है, अब वो इतनी तान लगा रहा था कि वो उसी में अपने आप खो गया, उसको ध्यान ही नहीं है कि वो कहाँ बैठा है, क्या कर रहा है। तो इस कंडीशन में वो संगतकार क्या करता है, वो संगतकार उसके सुर में सुर मिलाता है और उसे उस जंगलों से खींच के वापस ले आता है। मतलब उसे वापस इस, मतलब जहां वो मग्न हो गया था, अपने आप को खो गया था, वहां से वो क्या करता है, वापस उसे लेकर आता है, क्योंकि उसके तान में तान मिलाता है, उसे जगाता है कि नहीं भाई आप यहाँ महफिल में बैठे हैं, होश में आइए और इस महफिल में रहिए, कहीं और नहीं खोइए। तो वो क्या, उसका काम क्या रहता है, उसकी तान में तान मिलाकर उसे वापस लेकर आना।
जब मुख्य गायक अंतरे की जटिल तानों में खो जाता है और अपने सुरों से भटक जाता है, तब संगतकार गायन के स्थायी को संभालता है। तो गायन का स्थायी यानी कि जहां से स्टार्टिंग पॉइंट था, पहले होता ना भाई कोई भी चीज़ एकदम से रफ्तार थोड़ी ना पकड़ती, पहले गाना चलेगा, पहले ऐसे करके आया, फिर ऐसे आया, धीरे धीरे उठा, फिर ऐसे उठा, फिर ऐसे करके फिर ऐसे उठता है, फिर ऐसे उठता है, ऐसे ऐसे करके ऐसे करके उठता है ना। तो जब वो स्थायी, स्थायी कौन सा पोर्शन है, ये स्थायी पोर्शन है जहाँ पे वो थोड़ा स्लो चल रहा था, बराबर चल रहा था। अब खोए कहाँ संगीतकार जाके, जब तान इतनी ऊंची थी तो वो वहां खो गए। अब संगतकार का काम क्या रहता है, वो साथ में चल रहा है, ये तो मुख्य गायक की आवाज है, लेकिन जो हमारे जो हमारे संगतकार की आवाज होती है वो क्या होती है, वो इसी के साथ साथ चल रहा था, अभी तक साथ साथ चल रहा था। अब मुख्य गायक तो ऊपर बढ़ गया, लेकिन संगतकार अभी भी इसी सुर में चल रहा है, वो ज्यादा ऊंचा नहीं जाता है। फिर उसके बाद जब ये यहाँ खो गए हमारे मुख्य गायक, तो अब क्या करेगा संगतकार, वो वापस उनको इसी सुर में खींच के लाता है, मतलब वो एकदम से स्थायी हो जाता है, वो इतने छोटे छोटे रियाक्स में गाने लगता है। तो उसका वो उसका काम क्या रहता है, उन्हें खींच के यहाँ से यहाँ तक लेकर आना। वो सुरों के माध्यम से होता है, सुर ऐसे बनाओ कि वो वापस ही खींच कर आ जाए। तो मुख्य गायक के का साथ देकर कार्यक्रम को सफल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता। तो यहाँ ध्यान से दीजिएगा, फिर से देखती हूँ। जब मुख्य गायक अंतरे की जटिल तानों में खो जाता है और अपने सुरों में भटक जाता है, तब संगतकार गायन के स्थायी को संभालता है और गायन के मूल सुरों को पकड़े रखता है। तो जहां से गायन शुरू हुआ था, जो सुर थे उनको पकड़ के रखा था, और मुख्य गायक जो यहाँ इतना ऊंचा चला गया था उसे वापस खींच के उन्हीं स्टेबल वाले स्वरों में लेकर आता है। मुख्य वह मुख्य गायक का साथ देकर कार्यक्रम को सफल बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ता। इस प्रकार संगतकार अपना कर्तव्य बखूबी निभाता है। तो उसका कर्तव्य ही है कि इस गाय, जितनी भी ये महफिल सजी है, इसमें जब मुख्य गायक गाए तो उसका साथ देता रहे। ये नहीं कि वो अपना गा रहा है वो अपना गा रहा है, नहीं, अगर मुख्य गायक गा रहा है तो उसके साथ साथ चलिए, अगर वो बहुत ऊंचे में कहीं भटक गया है तो उसको साथ में लेकर आइए। तो ये सारी चीज़ें कैसी होती हैं कि जब ये लोग प्रैक्टिस करते हैं, जो हमारा लीड सिंगर है और जो बाकी बैकग्राउंड सिंगर्स हैं, ये जब आपस में प्रैक्टिस करते हैं तो इस प्रैक्टिस में ये सारी चीज़ें उन लोगों के अंदर धीरे धीरे डेवलप होती हैं। प्रश्न संख्या चार है, संगतकार मुख्य गायक का साथ देते समय अप्रत्यक्ष रूप से उसे क्या-क्या याद दिलाता है। अब इसमें क्या बता रहा है कि जैसे उसका कोई सामान कहीं खो गया हो, छूट गया हो, उसे समेटता चल रहा है, उसको याद दिलाता है कि जब वो खुद एक नौसिखिया था, हम्म, तो इसे कई चीजें वो याद दिलाता है। तो देखिए क्या है, कई बार जब मुख्य गायक स्थायी या टेक को छोड़कर अंतरे का चरण पकड़ता है तो तानों के जंगल में खो जाता है या अपने सरगम को लांग कर एक अनहद में भटक जाता है, तब संगतकार ही गाने के स्थायी को पकड़े रहता है। ऐसा लगता है जैसे वह उसे उसका बचपन याद दिला रहा हो, जब वह संगीत सीख रहा था और सरगम के स्वर से भटक जाता था। तो संगीत यानी कि जब वो नौसिखिया था, जब उसने सीखना शुरू किया था, तो अक्सर क्या होता था, गाते गाते वो अपने सुरों से भटक जाता था। तो यही चीज़ जो है संगतकार मुख्य गायक को याद दिलाता है कि किस तरह जब आप स्टार्टिंग में संगीत सीखते थे तो ऐसा अक्सर होता था कि आप अपने स्थायी से भटक जाते थे। तो वही आपके साथ आज भी हो रहा है, मगर ये वापस ले आता है, हम्म, संगतकार उनको वापस वहां से ले आता है। प्रश्न संख्या पांच है, संगतकार द्वारा स्थायी को संभाले रखने की तुलना किन किन बातों से की गई है? तो कौन कौन सी थी, कौन सी बातें थी उसमें? मुख्य बातें तो ये थी कि जैसे कोई बच जो है किसी का छूटा हुआ सामान समेट रहा है, ये थी ना, जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं और हम पीछे सामान जो छोड़ गए हैं वो बिखरा हुआ है और संगतकार उनको समेटने का काम कर रहा है। संगतकार द्वारा स्थायी को संभाले रखने की तुलना मुख्य गायक के गायन के उपरांत पीछे छूटे हुए सामान को समेटने से की गई है। कि मतलब जो हमारा गायक है, मुख्य गायक बढ़ता जाता है आगे और ये स्थायी को संभाले रखता है। भाई हमारे मुख्य गायक तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे तानों को कर रहे हैं, लेकिन स्थायी को संभाले रखने का काम कौन कर रहा है? हमारा संगतकार कर रहा है। तो संगतकार यहाँ काम कर रहा है कि आप ऊपर जा रहे हो, आगे बढ़ रहे हो, तो आपका बहुत सा सामान पीछे छूट रहा है, तो उसको हमने अभी संभाल कर रखा, समेटते हुए हम चल रहे हैं, क्योंकि सुरों के साथ उसके सामान को संभालना वह अपना दायित्व समझता है। इसके विपरीत उसकी तुलना किसी नौसिखिए अर्थात नए सीखे सीखने वाले के सुरों से होने वाले भटकाव को याद दिलाने से की गई है, जो उसके भटकाव को दूर करने में उसकी सहायता करता है। तो अब क्या होता है कि यहाँ पर दूसरा जो तुलना की गई है कि जब वो नौसिखिया था तो अक्सर क्या होता था, जब वो गायन करता था, हमारे मुख्य गायक जब गायन करते थे तो वो अपने सुरों से भटक जाया करते थे। आज वही इतने बड़े गायक बन जाने के बाद आज भी वो भटके, तो उनको वहां पर वापस लेकर आने का काम किया किसने? संगतकार ने। तो जब संगतकार उन्हें वापस लेकर आ रहा था तब हमारे मुख्य गायक को याद आया कि ये काम तो हम तब करते थे जब हम नौसिखिया थे। तो उसे दो चीज़ों का काम, पहली चीज़ की तुलना किससे करी है, जैसे कोई अपना सामान पीछे बिखेर जाता है और हम समेटते हुए जाते हैं, उससे करी गई है। और दूसरा जो की गई है वो उनको नौसिखिए जब थे उनकी याद दिलाने से की गई है। प्रश्न संख्या छह है, सप्तक का अर्थ बताते हुए उसके भेदों के नाम लिखिए। तो अब यहाँ पर आपको बताना, तार सप्तक था ना, तो उसी में जो मेन है सप्तक, उसके कितने भेद होते हैं, क्या है, उन सभी के बारे में बताना है।
संगीत में सात स्वरों के समूह को सप्तक कहा जाता है। ये सात स्वर हैं षडज, ऋषभ, गंधार, मध्यम, पंचम, धैवत और निषाद। इन्हीं नामों से पहले अक्षर को लेकर क्रमशः सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी बना कहा गया है। तो ठीक समझ में आया, यहाँ पर सा रे गा मा क्यों बना हुआ, इन्हीं के पहले स्वरों को लेकर बनाया गया है। सप्तक के तीन भिन्न होते हैं, भेद होते हैं, मंद्रक सप्तक, मध्यम सप्तक और तार सप्तक। मंद्रक सप्तक मतलब जो हमारे जो बेसिक स्वर होते हैं उनसे नीचे जाता है, मध्यम यानी मिडिल का रहता है, और तार सप्तक यानी कि बहुत ऊंचे स्वर में जाता है। तार सप्तक से क्या तात्पर्य है, चलिए बताते हैं तार सप्तक क्या होता है। हमने भेद समझा, अभी तो मैंने आपको समझा दिया तार सप्तक बहुत ऊंचे स्वर को कहा जाता है। संगीत में मुख्यतः सात स्वर होते हैं। इन्हीं सात स्वरों में आवाज को ऊंचा नीचा करके गाया जाता है। तो भाई सा रे गा मा पा धा नी, बस जो है इतने ही सात स्वर हैं। अब इसी में ही पूरा गायन होता है, इसी में आप ऊपर जाओ नीचे जाओ, ना जाने कितने सुर बन गए। आवाज की ऊंचाई नीचाई के आधार पर स्वरों के समूह को तीन सप्तकों में विभाजित किया गया। मतलब आवाज कितनी ऊंची कितनी नीची, इसी के हिसाब से इनके अलग-अलग ग्रुप्स बन गए हैं। उन ग्रुप का नाम क्या है? मंदक सप्तक, मध्यम सप्तक एवं तार सप्तक। सबसे ऊंचे स्वरों वाले सप्तक तार सप्तक कहलाता है। इसका स्थान मध्यम सप्तक के बाद आता है। तो अब ये क्यों होता है ये आपको समझ में आ गया। जो ऊपर नीचे के जो स्वर होते हैं इसमें तीन ग्रुप्स बनाए गए हैं, मंदक सप्तक, मध्यम सप्तक और तार सप्तक। तार सप्तक जो होता है वो सबसे ऊंचे सुरों का ग्रुप है, जहां पर जितनी भी ताने लगती हैं उनमें हमेशा ऊंचे सुर लगाए जाते हैं। प्रश्न संख्या आठ है, गायक का गला कब बैठने लगता है, उस समय उसकी मना स्थिति कैसी होती है। अब क्या होता है, जब वो बार बार गला ऊंची तान लगा रहा है, फिर से नीचे आ रहा है, फिर से ऊंची लगा रहा है, तो उस कंडीशन में उसका गला बैठने लगता है। तार सप्तक के अत्यधिक उतार चढ़ाव होने पर गायक इसे जब गाता है तब उसका गला बैठने लगता है। तो तार सप्तक जैसे बताया गया कि भाई बहुत ऊंचे सुर होते हैं, अब इतने ऊंचे सुर अगर हम लगाएंगे तो जाहिर सी बात है गला बैठेगा ही बैठेगा, और यही उनके साथ हुआ, उनका गला बैठने लगा। तो उस समय उसकी प्रेरणा व उत्साह समाप्त होने लगती है। अब क्या होता है, बहुत ऊंचा हो गया, कभी कभी होता है ये, अब प्रेरणा और उत्साह कैसे समाप्त होता है, जब हम थक जाते हैं। अब आप कोई भी काम करो, जैसे आपको बहुत दूर तक पैदल चलना पड़े, आप पैदल चलते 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 क्या होगा, एक कंडीशन ऐसी आएगी कि तो आप अपनी सारी हिम्मत हार जाओगे, नहीं अब नहीं हो रहा, अब हमसे नहीं हो रहा, अब हम नहीं कर पाएंगे। तो वो क्या होता है कि वो हमने हिम्मत हार दी, और हिम्मत हारने का समय ही मतलब होता है उस समय हमने अपना उत्साह खो दिया। और यही थकान जो है, जब तार सप्तक में मुख्य गायक ऊंची तान लगाता है तो उसकी आवाज़ बैठने लगती है, वो थक जाता है, उसका उत्साह कम हो जाता है, और ऐसा लगने लगता है जैसे उसकी आवाज़ से राख की तरह कोई चीज़ गिर रही हो। तो राख की तरह गिरने का यहाँ तात्पर्य ये है कि उसके सुर में जितना जोर होना चाहिए, जितना उत्साह होना चाहिए था, वो नहीं है। होता है ना, हम गा तो रहे हैं बहुत ऊंचे स्वर में, लेकिन हमारा अंदर का उत्साह मर चुका है, तो उसमें उतना हमें मधुरता आएगी ही नहीं। अर्थात उसमें निराशा एवं निरुत्साह का भाव संचारित होता है। यानी कि तब उसका जब सुर गिरने लगता है तो उसमें जैसे लगता है कोई राग सा गिर रहा है। क्यों? क्योंकि उसके उस सुर में इतना उत्साह नहीं होता, उतना मतलब उसको लगता है कि नहीं अब हम थक गए हैं, अब हमसे नहीं होगा, तो एक निराशा जो है वो आवाज़ में पहले प्रकट होने लगती है। प्रश्न संख्या नौ है, गायकों की गायन के दौरान कौन-कौन सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है? अब गायकों को गायन के दौरान कौन-कौन सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, चलिए देखें। गायन के दौरान निम्नलिखित कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। पहला है, अत्यधिक उतार चढ़ाव वाले रागों को गाते समय उनका गला बैठ जाता है। पहली मुसीबत, जब वो इतने उतार, इतना ऊंचा स्वर, फिर नीचा स्वर, फिर ऊंचा सुर, फिर नीचा सुर, जब इतना ऊपर नीचे करते हैं तो उससे करते करते क्या हो जाता है, गला बैठ जाता है। अभी आप ही देखो, आपको अगर बहुत ज़्यादा बोलना ही पड़े तो आपका गला बैठ जाएगा, और यहाँ तो हम नॉर्मली बोल रहे हैं तो गला बैठता है। अब यहाँ तो गायन में क्या होता है, उसे इतना ऊंचा बोलना पड़ता है, फिर नीचे आता है, फिर ऊंचा जाता है, फिर नीचे, तो इससे उसका गला जो है वो बैठने लगता है। गायन के दौरान जटिल तानों को गाते समय वह सरगम लांघ अनहद में भटक जाता है। वो क्या करता है, सरगम को लांघ जाता है और अनहद में भटक जाता है। कहने का तात्पर्य क्या है? कहने का तात्पर्य ये है कि जो हमारी ताने होती हैं, जटिल ताने होती हैं ना, ऊपर नीचे ऐसे करके होती हैं, तो वहाँ पर वो इतना ज़्यादा ऊपर नीचे करता है कि वो जो उसका स्थायी था, जहाँ से उसने वो उस गाने को शुरू किया था, वो वहाँ तक पहुँच नहीं पाता है। तो जो स्थायी स्वर है उसे याद ही नहीं रहता किस स्थायी स्वर से हमने लगाया था। अब ये होता है ना कि अब यहाँ पे आप ये समझो कि मान लो आप जो है कोई काम करने, रिटर्न वर्क करने के लिए बैठे, अब आपके पास आज बहुत सारा होमवर्क है, मतलब आपके सभी सब्जेक्ट्स में वर्क है और खूब सारा है। अब आपको समझ नहीं आ रहा कि आप क्या करो, तो चलिए तब भी आपने समझ बूझ के एक सब्जेक्ट उठाया कि चलो आज हम सबसे पहले मैथ्स से काम शुरू करते हैं, ठीक है। अब आपने मैथ्स किया, इंग्लिश किया, हिंदी किया, साइंस किया, एसएसटी तक आते आते आपकी हालत भूल गई, कितना लिखें भाई, कितना होमवर्क करें। तो अब जब आपने काउंट करने बैठा कि हम कौन सा करेंगे, तो आपको भूरिया समझ में नहीं आ रहा है कि हमने मैथ्स में क्या करना शुरू किया था, क्योंकि क्या हुआ, मैथ्स में आपने पहले किया, फिर इंग्लिश में किया, फिर हिंदी में किया, फिर साइंस में किया, तो आपने इतना सारा काम किया है कि आपने स्टार्टिंग किस चीज़ से करी थी आप वहाँ भूल गए। तो यही काम किसके साथ हुआ, हमारे मुख्य गायक के साथ, क्योंकि वो इतना जटिल गायन कर रहा था कि उसने शुरुआत किस तान से करी थी वो उससे भटक जाता है, इसीलिए बोला है अनहद में भटक जाता है।
तार सप्तक जैसे रागों को गाते समय जब उसका गला बैठने लगता है तो वह निराश एवं हताश होने लगता है। अब तार सप्तक का स्वर जैसे बताया गया कि बहुत ऊंचा स्वर लगता है। ऊंचा स्वर का मतलब टेक भी बहुत ऊंची लगेगी। जब टेक ऊपर लगेगी तो क्या होगा, आप उसको उतनी तेज, उतनी कंटिन्यूस आवाज़ निकालनी पड़ेगी। तो उससे क्या होता है, उसका जो है अब उसे लगता है इतनी मेहनत करनी पड़ी तो एक कंडीशन में आके लगता है कि उससे अब नहीं हो रहा। अब जब नहीं होता है तो अब वो उसके अंदर की जो थकान है, जो घबराहट है, वो उसकी आवाज़ में व्यक्त होने लगती है। यानी कि वो जो उसका निरुत्साह है, घबराहट, वो उसकी आवाज़ में साफ सुनाई देने लगती है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या दस, कभी-कभी संगतकार मुख्य गायक का साथ यूं ही क्यों दे देता है? भाई संगतकार वहां क्यों बैठा है? वहां पर बैठा हुआ है मुख्य गायक का साथ देने के लिए। अब यूं ही दे देने का तात्पर्य क्या है कि वो बताना चाहता है कि तुम अकेले नहीं हो, तुम्हारे साथ में कोई है। कि जैसे होता है ना कि हम कहीं जा रहे हैं, ठीक है, हमने हमने सफ़र शुरू किया, अब यहाँ से आपको समझ लीजिए आप जहाँ से भी हैं, अब आपको यात्रा करनी है खूब लंबी, खूब लंबी यात्रा। मन आप ऐसा समझो कि आपने साउथ से लेकर जो है यात्रा शुरू करी कि आपको कश्मीर जाना है, कन्याकुमारी से यात्रा शुरू करके आपको कश्मीर जाना है। अब ये यात्रा बहुत लंबी है। अब इस लंबी यात्रा में आपको बोला नहीं यार बहुत एक्साइटमेंट है, हम अकेले यात्रा करेंगे। आपने शुरू कर दी यात्रा, शुरू तो कर दी, लेकिन बीच रास्ते में मतलब आप इतना लंबा सफ़र है, बहुत दिन का सफ़र है, आपको एक साथी की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि वो इंजॉयमेंट शेयर करने के लिए आपको कोई ना कोई चाहिए। तो उस इंजॉयमेंट के लिए आपको अपने सफ़र में ही बहुत सारे लोग मिल जाएंगे, उनके साथ आप इंजॉय करते हुए चले जाओगे। यही होगा ना, ये नहीं तो अकेले ट्रेन में बैठे हैं, चुपचाप खिड़की से कर रहे हैं, देख रहे हैं और वहीं पे खाना खा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, अगल बगल के पैसेंजर से हमें कोई मतलब नहीं है। ऐसा तो होता नहीं है। हम अक्सर जब सफ़र करते हैं तो अगल बगल के पैसेंजर से हम बातें करते हैं ना, मुलाकात करते हैं ना। तो वो चीज़ यहाँ पर वही बताई जा रही है कि जब संगतकार जो है वहाँ, मुख्य गायक जो है वो वहाँ महफिल उसी के लिए सजी है, उसकी आवाज़ सुनने के लिए। जब वो गाना शुरू करता है तो हाँ उसे अकेले वो आराम से गा रहा है, लेकिन जब चलते चलते उसे एकदम लगता है कि अरे खाली मैं ही गा रहा हूँ, बोरियत होने लगती है, क्योंकि दर्शक तो आगे बैठे सुन रहे हैं, वो तो कुछ कर नहीं सकते, स्टेज पे बैठे जो उसके साथ लोग हैं वो भी शांत हैं। तो फिर वो संगतकार जो है उन्हें एहसास दिलाता है कि नहीं आप गाने वाले अकेले नहीं हो, हम भी साथ में हैं, तो चलो दोनों लोग एंजॉय करके ये इस पूरी महफिल को सजाते हैं। तो वो सिर्फ उसको साथ देने के लिए ही कभी-कभी गा लेता है। कभी-कभी संगतकार मुख्य गायक का साथ यूं ही इसलिए देता है क्योंकि वह मुख्य गायक को ये बताना चाहता है कि वह अकेला नहीं है।
वह मुख्य गायक में उत्साह भरने लगता है कि जिस राग को गाया जा चुका है उसे फिर से गाया जा सकता है। तो उसके अंदर जहां उत्साह भरता है वहीं ये चीज बताता है कि हम माना कि तुमने ये राग गा लिया है, अब एक बार गा लिया इसका मतलब ये नहीं है कि दोबारा तुम नहीं गा सकते हो। तो उस गायन तक वो संगतकार उसको लेकर आता है और इस चीज का एहसास दिलाता है कि जो सुर गाए जा चुके हैं या तान लगाई जा सकती चुकी है उसे हम दोबारा भी कर सकते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह है, गाए जा चुके राग को फिर से गाने की पृष्ठभूमि किस प्रकार तैयार होती है। अब क्या है, अभी हमने बताया कि जो चीजें गाई जा चुकी हैं संगतकार उसको बोलता है कि क्यों नहीं हम उसको दोबारा गा लेते हैं, तो वो फिर से गाता है। अब ये पृष्ठभूमि तैयार क्यों की जा रही है, क्यों गाई जा चुकी चीज को दोबारा गाया जा रहा है। मुख्य गायक जब गायन के दौरान किसी राग को गा चुका होता है तब संगतकार उस राग को पुनः गाकर सुरों को ऐसी जगह पर पहुंचा देता है जहां से मुख्य गायक उस राग को फिर से गा सकता है। उस प्रकार संगतकार अपनी गायन शैली में गाए जा चुके राग के लिए पुनः गाने हेतु पृष्ठभूमि तैयार करता है। अब पृष्ठभूमि का मतलब क्या होता है, मतलब हमने जहां से शुरुआत करी, जैसे अब मान लीजिए अब आपकी जहां से पैदाइश हुई, मतलब अभी आप कहीं रह रहे हैं, आपका जन्म किसी और शहर में हुआ तो वो आपकी पृष्ठभूमि है। हम्म अब गीत तो हमने जहां से शुरू किया, हमने कहाँ से शुरू किया था, हमने स्थायी से शुरू किया था। अब स्थायी से शुरू करते ही मुख्य गायक बहुत ऊंचा नीचा गाते पीते आगे बढ़ गया, लेकिन अब क्या है, संगतकार का काम है उस स्थायी को पकड़े रहना, यानी कि जो वो गा चुका है मुख्य गायक उसी तान को वो दोबारा लगाता है, सिर्फ इसलिए तैयार दोबारा लगाता है ताकि जो मुख्य गायक है वो वापस यहाँ तक आ सके, यानी कि वो उसे अपनी जो गायन का जो मेन सुर है वो उसको पकड़े रखता है। तो मेन पृष्ठभूमि आपको समझ में आई क्या हुआ कि जहां से हमने गायन शुरू किया था वहां तक वो मुख्य गायक को बराबर बनाए रखना चाहता है, इसीलिए गाए जा चुके स्वर को दोबारा गाता है। प्रश्न संख्या बारह है, संगतकार शब्द का अर्थ स्पष्ट करते हुए इसकी स्थिति और भूमिका पर प्रकाश डालिए, अथवा संगतकार किसे कहते हैं। तो संगतकार कौन होता है, आपको ये हमने इस वीडियो के शुरू में बता दिया था कि जहां कहीं महफिल जमती है, संगीत महफिल जमी, तो एक मुख्य गायक होता है जिसके लिए वो महफिल, जिसको सुनने के लिए सारी ऑडियंस वहां पहुंची होती है, ठीक है। अब उसके साथ पीछे ऐसे बहुत से गायक होते हैं जो उसके गान के साथ तान लगाते हैं, जैसे वो गा रहा है उसी के साथ, तो वो संगतकार अर्थात साथ देने वाला व्यक्ति जो है। तो संगतकार का मतलब समझ में आ गया आपको। देखिए क्या है, मुख्य गायक के साथ गाने वाला अथवा वाद्य यंत्र बजाने वाला कलाकार या सहयोगी संगतकार कहलाता है।
मुख्य गायक के गायन की प्रस्तुति में संगतकार की स्थिति और भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण होता जाती है। यानी कि जहाँ कहीं महफिल जमी है वहाँ मुख्य गायक के साथ संगतकार की भूमिका बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। वह मुख्य गायक का साथ देकर गायन को पूर्ण करने में सहयोग करता है। अब संगतकार तो बहुत ऊपर नीचे स्वर गाता रहता है, लेकिन यहाँ पर जो काम है साथ देने का कौन करता है? संगतकार। कि भाई ठीक है आप ऊपर नीचे स्वर में गा रहे हैं, लेकिन आपकी जो मेन बेस है उसे हमने पकड़ के रखा है, तो आप जब भी ऊपर जाओ तो नीचे आओ तो आपको पता है कि इसी तान से स्वर लगाना है। उसकी सहायता के बिना मुख्य गायक अपना गायन प्रभावी ढंग से पूरा नहीं कर सकता। अब आप देखिए, आपको कोई भी फेमस गाना हो कुछ भी हो, हमेशा मुख्य गायक तो गा ही रहा है, उसके साथ भी पीछे जो है ना, जो आपके वाद्य यंत्र बजा रहे हैं या जो गा रहे हैं उनके बगैर जो है पूरा नहीं लगता। क्योंकि अगर आप एक वही गाना आप इस पूरे इंस्ट्रूमेंट संगीत के साथ और कोरस के साथ सुनोगे तो अलग है, और सिर्फ अगर संगीतकार गाएगा, जो गायक है वो गाएगा तो वो अलग होगा, क्योंकि यहाँ पर उसका साथ देने वाले कई सारे होते हैं। तो किसी भी गायन को बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली बनाने में संगतकार की अहम भूमिका होती है। तो संगतकार क्या होता है, उसकी क्या भूमिका होती है, ये बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न संख्या तेरह। संगतकार किस प्रकार के व्यक्ति का प्रतीक है? कैसे प्रकार का? संगतकार कविता के आधार पर बताइए। अब किस प्रकार के व्यक्ति की भूमिका वो निभा रहा है आपको ये बताना है। संगतकार वैसे व्यक्ति का प्रतीक है जो स्वयं पृष्ठभूमि में रहकर रहकर संबद्ध व्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और उसके सर्वाधिक प्रभावी व्यक्ति की सफलता के हर संभव सहयोग करता है। तो कहने का मतलब होता है ना, कहते हैं हर एक सफल व्यक्ति के पीछे किसी ना किसी का हाथ होता है। एक एक कहावत सुनी है ना आपने, तो उसी तरीके से एक किसी भी महफिल को सफल बनाने के लिए किसका हाथ होता है? संगतकार का हाथ होता है। तो उसमें क्या है, अब उसका काम क्या है, जैसे वो हम अभी हम बताते चले आ रहे हैं, मुख्य गायक की तान में तान मिलाकर उसका साथ देना, उसे एहसास दिलाना कि वो अकेला नहीं है। वो कभी अगर सुरों के जंगल में भटक जाए तो उसे वापस स्थायी तक लाने का काम कौन करता है? संगतकार करता है। उसको उसकी पृष्ठभूमि से जोड़े रखने का काम कौन करता है? संगतकार करता है। तो इस तरीके से हम इसको ऐसी भूमिका देखो कि आप जो है अपने स्कूल जा रहे हो, अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो, स्कूल की फीस भरी जा रही है, जो कुछ भी है, इस पूरी सफलता जो अच्छे से चल रहा है, इसकी सफलता का, का श्रेय किसको दे रहे हो आप? मम्मी और पापा को दोगे ना। तो आपके जीवन की जो सफलता का मेन श्रेय है किसे मिलना चाहिए? मम्मी पापा को। अब आप एक आगे चल के मान लो आईएएस या आईपीएस ऑफिसर बन जाओ या बहुत अच्छे इंजीनियर बन जाओ, सब बोलेंगे अरे भाई तो बहुत अच्छा आपने पढ़ाई करी, इतनी अच्छी रैंक आई।
सब तारीफ आपकी कर रहे हैं, लेकिन आपकी सफलता का सबसे बड़ा श्रेय मम्मी पापा का है। उन्होंने सपोर्ट नहीं किया होता तो आप इतने आगे नहीं बढ़ते। उसी तरह महफिल में होता है, महफिल में जब गायन इतना चल रहा अच्छा चल रहा होता है तो सब तारीफ किसकी करते हैं, जो लीड सिंगर है, जो गा रहा है, मुख्य गायक, उसकी करे। लेकिन उसको पीछे से सपोर्ट करने वाला, वो इंस्ट्रूमेंट बजाने वाला भी है, उनकी तान में तान मिलाने वाला भी है। तो ये चीज़ कहने का तात्पर्य ये है कि जो आप जो पूरी महफिल है उसकी सफलता का काम किसके पास होता है, संगतकार के पास होता है। उदाहरणता, अब यहाँ उदाहरण दिया गया, देखिए, संगीत के कार्यक्रम की प्रस्तुति के दौरान संगतकार मुख्य गायक के स्वर में स्वर मिलाकर उसके गायन को प्रभावी व सफल बनाता है। बात सही है, प्रभावी बनाता है, सफल बनाता है, किंतु उसे ऐसा करते समय सदा इसका ख्याल रखना होता है कि उसका स्वर मुख्य गायक के स्वर पर भारी ना पड़े। तो जहां वो ये कर रहा है, आप उसको पीछे से सपोर्ट कर रहा है, लेकिन वो इस चीज़ का भी ध्यान रखता है कि हमेशा प्रशंसा मुख्य गायक की होनी चाहिए, इसीलिए हमेशा उसका सुर आगे रहे और मेरा सुर पीछे रहे। उसी तरीके से यहाँ पर आप देखें, घर में भी क्या है, मम्मी पापा हमेशा आपको सपोर्ट करते रहेंगे, लेकिन आपकी वाहवाही के बीच में नहीं आते हैं। वो हमेशा सपोर्ट करेंगे, नहीं आप बेटा ये काम आप ही करो, ताकि जब आपको जितना भी वाहवाही मिले आपको मिले, उसमें हमारी भागीदारी नहीं होनी चाहिए। सपोर्ट करते हैं लेकिन आपकी प्रशंसा का पार्ट नहीं बनते। तो वही चीज़ इन्होंने यहाँ बताई है कि संगतकार जो है वो क्या करता है, हमेशा मुख्य गायक की आवाज़ से अपनी आवाज़ को नीचे रखता है। प्रश्न संख्या चौदह है, मुख्य गायक एवं संगतकार के मध्य जुड़ी कड़ी अगर टूट जाए तो उसके क्या परिणाम हो सकते हैं, स्पष्ट कीजिए। आप ध्यान दीजिएगा, मुख्य गायक एवं संगतकार के मध्य कोई कड़ी है, अब वो कड़ी क्या है, वो जो गायन कार्य हो रहा है वही एक कड़ी है। अगर वो कड़ी टूट जाती है तो क्या होगा, देखिए क्या है, मुख्य गायक एवं संगतकार के मध्य जुड़ी कड़ी अगर टूट जाए तो मुख्य गायक का गायन सफलतापूर्ण पूर्वक पूर्ण नहीं हो पाएगा, क्योंकि जो सपोर्ट कर रहा है अगर वो सपोर्ट हमें हट जाए तो क्या वो महफिल सक्सेसफुल हो पाएगी? बिल्कुल नहीं हो पाएगी। अब मान लीजिए गायक वहाँ गाने बैठा हुआ है और पीछे जो क्या कहते हैं उसके गायन में हारमोनियम बजा रहा है, वो हारमोनियम बजाने वाले बोले नहीं हम हारमोनियम नहीं बजाएंगे, हम जा रहे हैं, तो क्या होगा, जो वो गायन गा रहा है उसका जो प्रभाव है वो कम हो जाएगा। अब इसी तरह देखिए, आप पढ़ रहे हो, बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हो, सब कुछ है, लेकिन मम्मी बोलेंगी अब हम फीस नहीं भरेंगे, तो क्या होगा, आप अच्छा पढ़ पाओगे?
आप, आपने ट्वेल्थ तक का क्लासेस पार कर ली, अब आपको इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेना है या प्राइवेट कोचिंग लगानी है अच्छी पढ़ाई के लिए, मम्मी बोलेंगे नहीं हम नहीं करेंगे, पापा बोलेंगे हम नहीं करेंगे। अगर वो सपोर्ट नहीं करे तो क्या आप लाइफ में सक्सेसफुल हो पाओगे? बिल्कुल नहीं हो पाओगे। उसी तरह संगतकार के साथ में है, अगर जो है वो मुख्य गायक को सपोर्ट नहीं करेगा तो क्या होगा, वो जो है महफिल एकदम सक्सेसफुल होएगी ही नहीं, जिस पर्पस से वो महफिल रचाई गई थी वो काम हो ही नहीं पाएगा। जब मुख्य गायक अपने सुरों से भटकने लगेगा या उसका गला बैठने लगेगा तो स्थायी को कोई संभालने वाला नहीं होगा। ठीक है, अब तान तो देखिए कितनी ऊंची ऊंची लगती है, सब कुछ है, तो जाहिर सी बात है वो भटकेगा भी और उसका गला भी कमज़ोर पड़ेगा। तो उस जगह जहां उसका गला कमज़ोर पड़ रहा है उसको सपोर्ट करने वाला कोई नहीं है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, या तो वो गायन करते करते एकदम से कहीं रुक जाएगा या उसको खांसी आ जाएगी या कुछ भी ऐसा कुछ हो जाएगा, जिसकी वजह से जो महफिल सजी थी, जो लोग मंत्रमुग्ध हो रहे थे उस गायन से, उनका ध्यान भटक जाएगा, तो वो महफिल पूर्ण नहीं होगी। इससे मुख्य गायक का उत्साह क्षीण हो जाएगा। जब उसको संभालने वाला कोई नहीं है तो महफिल कहीं ना कहीं ठहरेगी, खुद हमारा जो गायक है, मुख्य गायक, उसका उत्साह भी कम हो जाएगा। प्रश्न संख्या पंद्रह है, मुख्य गायक के साथ संगतकार का होना क्यों आवश्यक है? अब उसको बताया हमने, कई उसमें बताते हम आपको चले आ रहे हैं, ताकि वो अकेला ना महसूस करे गायन में। जब कहीं भटक जाए तो संगतकार उसे वापस लाए, जब वो बहुत ऊंचा सुर लगा रहा हो तो उसे पीछे से सपोर्ट करे कि नहीं तुम गाओ, हम तुम्हारे पीछे इस सुर को संभाले रखेंगे। जब तानों में वो बहुत उलझ जाता है, भटक जाता है, तो वापस लाने का काम भी संगतकार ही करता है। मुख्य गायक के साथ संगतकार का होना आवश्यक है, क्योंकि मुख्य गायक अकेले गायन को पूर्ण करने में समर्थ नहीं होगा। गायन में साथ देने के लिए सहायक गायकों के साथ साथ कुछ आवश्यक वाद्य यंत्र और उन्हें बजाने वालों की अभी आवश्यकता पड़ती। अब कोई भी महफिल होगी, देखो सिर्फ गाने वाले नहीं होते, पीछे से म्यूजिकल सपोर्ट देने के लिए वाद्य यंत्र यानी कि <coughs> म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाने वाले भी होते हैं। हम्म अब म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट नहीं होगा तो खाली गायन का प्रभाव पड़ेगा? नहीं पड़ सकता है। तो यहाँ पर उस गाने, जो गाना गाया जा रहा है, जो भी गीत गाया जा रहा है, उसको सपोर्ट देने के लिए कौन चलता है पीछे? म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। संगतकार ही मुख्य गायक की थकान भरी आवाज को सहारा देता है। जब वो गाते गाते, भाई गाना कोई छोटा तो होता नहीं, ऊपर नीचे ताने लगानी है, तो एक समय ऐसा आता है कि वो थक जाता है, जिससे गायन की प्रस्तुति में अध्योपतान स्थायी स्वरूप कायम रहता है। तो यहाँ पर क्या होता है, जब वो गाना गा रहा है तो गाते गाते एक सिचुएशन ऐसी आती है कि वो बहुत थक जाता है और उस थकने में उसका स्वर थोड़ा सा डाउन पड़ने लगता है। तब उस थके हुए स्वरों को सपोर्ट देने का काम कौन करता है?
संगतकार करता है। मुख्य गायक सुर से भटक नहीं पाता, संगतकार के अभाव में मुख्य गायक की सफलता का मार्ग अवरुद्ध होगा। और क्या है कि जब वो भटकता है, सुर टूटते हैं, तो उनको सपोर्ट कौन दे रहा है? संगतकार दे रहा है। तो अगर संगतकार नहीं होगा तो जाहिर सी बात है ताने बीच में कमजोर पड़ेंगी, वो टूटेंगी, तो इसलिए सपोर्ट के लिए ज़रूरी होता है संगतकार का होना, और अगर नहीं होगा तो कोई भी महफिल सक्सेसफुल नहीं हो सकती है। प्रश्न संख्या सोलह है, संगतकार की आवाज में एक हिचक सी क्यों प्रतीत होती है? अब उसकी हिचक का कारण क्या है? उसकी हिचक का कारण है कि वो अपनी आवाज को मुख्य गायक की आवाज से ऊंचा नहीं करना चाहता, इसलिए वो गाएगा, सब कुछ करता है, उसकी तान जो, उसका जो आवाज़ है, जो सुर लगाने का तरीका है, सब कुछ जो है वो बेहतरीन है, लेकिन तब भी उसकी आवाज़ में एक हिचक होती है क्योंकि वो नहीं चाहता कि उसकी आवाज़ मुख्य गायक की आवाज़ से ऊंची हो, इसीलिए जो है वो हिचक उसके गाते समय सुनाई देती है। संगतकार की आवाज में हिचक सी प्रतीत होने का कारण यह है कि वह यह सोचकर कभी खुला अथवा जोरदार स्वर नहीं लगाता कि कहीं उसका स्वर मुख्य गायक के स्वर पर हावी ना पड़ जाए, कि वो बहुत खुलकर नहीं गाता, बहुत जोरदार नहीं गाता, कि अगर वो ऐसा करेगा तो क्या होगा, मुख्य गायक की आवाज़ जो है वो कहीं ना कहीं दब जाएगी, इस कारण वो बहुत दबे स्वरों को लगाता है। वस्तुतः स्वर लगाने के दौरान अपनी सीमा को भली भांति समझने वाला संगतकार मुख्य गायक का सम्मान करते हुए ऐसा करता है। तो अब ये जो गा रहा है कि मैंने उसके दिल में सम्मान है मुख्य गायक के लिए। अब मुख्य गायक के लिए सम्मान क्यों? क्योंकि वो संगीत को बहुत महत्व देता है, इसीलिए संगतकार मुख्य गायक की बहुत इज्जत करता है। वह हर हाल में मुख्य गायक का सहयोग करना ही अपना कर्तव्य समझता है। संगतकार का दबा हुआ स्वर ही उसकी मानवता का परिचायक है। हर हाल में जो भी महफिल जमी है उसमें हर हाल में वो सिर्फ संगतकार का है, संगतकार जो है वो मुख्य गायक की हेल्प करना चाहता है। और ये जो हेल्पिंग नेचर है या उसकी दबी हुई आवाज़ है, जो हिचक है उसकी आवाज़ में, उसका मुख्य कारण जो होता है वो क्या है, उसका अपना खुद का जो मानवीय स्वभाव है, अर्थात वो बहुत ही जो है कि कहते हैं सपोर्टिंग नेचर का है, या मानवता जो उसके अंदर रहती है वो चीज़ है। क्योंकि गाना वो भी अच्छा गा सकता है मुख्य गायक जितना, लेकिन तब भी वो अपनी आवाज़ को ऊंचा नहीं करता, तो इससे उसकी मानवता ही प्रकट होती है। प्रश्न संख्या सत्रह है, संगतकार का दबा हुआ स्वर उसकी पराजय का प्रतीक नहीं है, क्यों? अब संगतकार जो दबी आवाज में गा रहा है उसको लोग बोलते हैं कि अरे भाई गा नहीं सकता, प्लेबैक सिंगर है, बैकग्राउंड सिंगर है, तो इसलिए जो है अच्छा नहीं गा सकता।
तो उसको बोलते हैं कि भाई इसलिए। तो अब वो उसकी पराजय नहीं है, लेकिन वो उसकी पराजय नहीं है, क्यों नहीं है ये आपको बताना है। दूसरा है, संगतकार की आवाज़ में दिखाई देने वाली हिचकिचाहट क्या प्रदर्शित करती है। तो कुछ लोग बोलते हैं कि भाई वो स्वर ऐसा लगा रहा है इसलिए वो अच्छा नहीं गा सकता, ऐसा नहीं होता। वो सुर अच्छा नहीं लगा रहा है या मुख्य गायक से आगे नहीं बढ़ रहा है, उसकी आवाज़ में जो हिचक है वो उसकी पराजय का कारण नहीं, क्योंकि भाई जो महफिल सजी है उसमें मेन किसका गाना सुनने के लिए आए, मुख्य गायक का सुनने आए। अगर मुख्य गायक से ऊंची संगतकार की आवाज़ हो जाएगी तो क्या वो महफिल सिर्फ मुख्य गायक की रह जाएगी? नहीं। तो यहाँ पर आवाज़ सिर्फ किसकी ऊंची होनी चाहिए? मुख्य गायक की, बाकी सभी सपोर्टिव होने चाहिए। यानी कि अब मान लीजिए इंस्ट्रूमेंट बजाया जा रहा है, कोई भी इंस्ट्रूमेंट बजाया जा रहा है, अब जो हमारा मेन लेट लीड सिंगर है, अब आप लोग बहुत सारे सॉन्ग सुनते होंगे, एल्बम सब देखते होंगे, उसमें क्या हो अगर जो म्यूजिक है वो बहुत तेज हो जाए और लीड सिंगर की आवाज़ कम हो जाए, आपको वो वर्डिंग समझ में नहीं आए, तो क्या आप उस उस गीत में एंजॉय कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसकी जो वर्डिंग्स है हमको समझ में नहीं आ रही है, उतना लाउड म्यूजिक है कि हमको समझ नहीं आ रहा। तो इसी कंडीशन में यही बताया गया है कि मुख्य गायक को सपोर्ट करना संगतकार की पराजय नहीं होती, उसकी आवाज़ की हिचक उसकी पराजय नहीं, उसकी मानवता है, उसका कर्तव्य है उस महफिल को सफल बनाने का। संगतकार की आवाज़ की हिचकिचाहट उसकी कमजोरी को प्रदर्शित नहीं करती। वस्तुतः संगतकार अपनी पूरी आवाज़ से नहीं गाता है, मतलब हिचकिचाहट वो चाहे तो खुल के गा सकता है, लेकिन वो जान के खुलकर नहीं गाता है, क्योंकि उसको अपनी आवाज़ ऊंची नहीं करनी है। वह नहीं चाहता कि मुख्य गायक से उसकी आवाज़ तेज हो जाए, क्योंकि उसकी आवाज़ तेज होने से मुख्य गायक का प्रभाव क्षीण हो जाएगा। अगर मान लीजिए वो उस महफिल में सबसे ऊंची आवाज़ मुख्य गायक की चल रही है और इसी बीच जो है हमारे संगतकार की आवाज़ तेज हो जाए और मुख्य गायक की नीची हो जाए, तो क्या होगा, मुख्य गायक का प्रभाव उस महफिल से कम हो जाएगा। ये तो वहां पर मौजूद कोई एक भी व्यक्ति नहीं चाहेगा। तो यही चीज़ संगतकार भी चाहता है, इसीलिए वो अपनी आवाज़ को थोड़ा दबा कर रखता है। साथ ही संगतकार के हृदय में मुख्य गायक के प्रति श्रद्धा की भावना भी है, जिससे मुख्य गायक की तुलना में वह अपनी आवाज़ को दबा हुआ रखता है। तो जहां मुख्य गायक जो है वो बहुत अच्छा गा रहा है, वो उसको सपोर्ट कर रहा है, संगतकार उसको सपोर्ट कर रहा है, इसका मेन एक कारण है, एक तो वो उस महफिल को बर्बाद नहीं करना चाहता और दूसरा उस मुख्य गायक के लिए संगतकार के दिल में बहुत ही ज़्यादा इज्जत और सम्मान है, इसलिए। प्रश्न संख्या 18 है, संगतकार का सामने ना आना उसकी विफलता नहीं मनुष्यता है, इस कथन से आप कहाँ तक सहमत हैं?
जाहिर सी बात है कि भाई उसकी विफलता थोड़ी ना है, उसका काम क्या है, उसका जो काम है वो है मुख्य गायक को सपोर्ट करना, इसीलिए वो पर्दे के पीछे रहकर ही उनका सपोर्ट करता है। अब देखिए कोई गाना या एल्बम हिट हो जाता है तो जो लीड सिंगर है उसकी वाहवाही होती है, लेकिन उसमें किसने म्यूज़िक दिया, किसने उसमें हारमोनियम बजाया, तबला बजाया या बांसुरी बजाई या शहनाई बजाई या पीछे से जिसने कोरस दिया, उन सबको कोई नहीं पूछता। पूछता किसको है? जो लीड सिंगर है उसको पूछता है ना। तो यहाँ पर सफलता बात किसकी होती है? सिर्फ मुख्य गायक की होती है। अब यहाँ पर वो सामने नहीं आया, जो पीछे बजाने वाला था या गाने वाला था वो सामने नहीं आया, तो ये उसकी विफलता नहीं है, ये उसका काम था मुख्य गायक को सपोर्ट करना, यही उसकी मनुष्य। चाहता तो वो भी कर सकता था, लेकिन नहीं करने का कारण था क्योंकि उसे सिर्फ मुख्य गायक को सपोर्ट करना था, यही उसकी मनुष्यता या मानवता है। मुख्य गायक की तरह संगतकार में भी प्रतिभा या साहस की कमी नहीं होती है। वह भी मुख्य गायक की तरह धन और प्रसिद्धि पा सकता है, किंतु वह किसी को पीछे धकेलकर आगे बढ़ने में विश्वास नहीं करता कि भाई कोई व्यक्ति मान लीजिए हमसे आगे चल रहा है, हम कहीं जा रहे हैं, हमसे आगे कोई चल रहा है, अब हम उसको हाथ देकर ऐसे गिरा दें और हम आगे बढ़ जाएं, क्या ये सही तरीका है रोड पर चलने का? अब हमसे आगे अगर कोई गाड़ी चल रही है, हम उस गाड़ी को ज़ोर से टक्कर मारें और उसका एक्सीडेंट करके उसे रोड से उतार दें और हम आगे बढ़ जाएं, ये तरीका है चलने का? नहीं है ना। तो यही चीज़, हर ये नियम हर एक जगह लागू होता है। जो आपसे आगे चल रहा है उसे धक्का देकर गिराना गलत होता है। आज के युग में ऐसी मानसिकता रखने वाले व्यक्ति को विफल कहा जाता है। जो आगे बढ़ने की चाह में दूसरों को गिराता है वो व्यक्ति सच रूप में विफल है, क्योंकि उसकी मानसिकता बीमार है। किंतु कवि ने उसकी विफलता को उसकी मनुष्यता कहकर पुकारा है। यह संगतकार की मनुष्यता ही है जो मुख्य गायक को उसकी परेशानी में मदद करती है और कवि इस विचार से पूर्णतः सहमत है। तो यहाँ पर क्या है, वो उसकी मनुष्यता है कि वो उसके साथ दे रहा है, उसके पीछे बैठा हुआ है, उसकी आवाज़ से आगे आवाज़ नहीं निकल रहा। तो यानी कि क्या है, इसका मतलब ये नहीं कि वो गा नहीं सकता, वो पराजित है, वो सिर्फ कारण है उसकी मानवता। और ऐसा व्यक्ति कभी भी विफल नहीं माना जाता है, वो हमेशा उसकी मनुष्यता ही होती है। प्रश्न संख्या 19 है, संगतकार कविता में कवि ने आम लोगों से क्या अपेक्षा की है? अब संगतकार कवि क्या अपेक्षा आम लोगों से, भाई उन्होंने तो कविता लिख दी है, अब वो हमसे अपेक्षा क्या कर रहे हैं? इंपॉर्टेंस को समझिए संगतकार के। अब संगतकार के जरिए जो है वो समाज में बहुत से लोग हमें सपोर्ट करते हैं, उनकी इम्पोर्टेंस, वो हमारे हमारे सारे अचीवमेंट्स के पीछे रहते हैं, लेकिन कभी हमारे आगे आकर जो है वो, वो हमारा श्रेय नहीं लेते, हमेशा हमको सपोर्ट करते रहते हैं। तो ऐसे लोगों की इम्पोर्टेंस हमें अपने लाइफ में समझनी है, ये चीज़ बताना चाह रहे हैं। तो देखिए क्या है, संगतकार कविता में कवि ने आम लोगों से अपेक्षा की है कि वह किसी भी व्यक्ति को कम न समझे, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की अपनी महत्ता होती है। इसीलिए प्रतिभा संपन्न प्रभावशाली व्यक्ति को अपने से निम्न व्यक्ति का निरादर नहीं करना चाहिए। मान लीजिए हम बहुत हुनरमंद हैं, हमें बहुत अच्छी ड्राइंग आती है, तो इसका मतलब नहीं है कि हम सामने वाले को अंडरस्टिमेट करें। वो भी हमसे आगे कर सकता है, लेकिन अगर नहीं कर रहा तो हो सकता है उसका कोई रीज़न हो, मगर अंडरस्टिमेट करना, उसका निरादर करना ये अच्छा नहीं है, क्योंकि उसकी सफलता में अन्य सहायक व्यक्तियों की भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इन व्यक्तियों की सहायता के बिना किसी भी क्षेत्र में महानतम उपलब्धि हासिल नहीं की जा सकती। तो यही चीज़ यहाँ पर उन्होंने बताने की कि बहुत से हमारी दुनिया में ऐसे हैं जो लोग सफल हैं, अब उनकी सफलता का श्रेय सिर्फ उनको मिलता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उनकी सफलता उनकी अकेले की है। उनको सपोर्ट करने वाले बहुत से लोग होते हैं जो उनकी सफलता के हकदार होते हैं, लेकिन वो उस सफलता में कभी भी अपने हक के लिए नहीं लड़ते। ठीक है, क्यों? क्योंकि हमेशा वो उसका भला चाहते हैं। तो इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल हमने आपके अपने मम्मी पापा का दिया है। मम्मी पापा हमें हमेशा सपोर्ट करते हैं, हमेशा हमारी ज़रूरतों को पूरा करते हैं, सारी नीड्स को जो है फुलफ़िल करते हैं, लेकिन कभी भी जब हम कुछ अचीव कर लेते हैं या कुछ पा लेते हैं तो उसका श्रेय वो नहीं लेते। आप एग्ज़ाम्स में बहुत अच्छे नंबर्स लेकर आओ, बोर्ड में आप 99% मार्क्स भी लेकर आओ, तो वो सारा अचीवमेंट आपका होता है। वो कभी ये नहीं बोलते कि नहीं इसमें तो भाई हमारा श्रेय भी है, हमने ना मेहनत करी होती तो तुम ये पा सकते थे। कभी एक सिंगल मदर फादर इस चीज़ के लिए नहीं बोलेगा। वो अगर कहता है तो ये 99% पूरी मेहनत का श्रेय वो सिर्फ आपको देते हैं। ठीक है ना। तो यहाँ पर उद्देश्य सिर्फ यही है कि हम जब भी सफल बने तो हमेशा उन लोगों का एहसान मानते रहें जिन्होंने हमें ज़िंदगी में आगे बढ़ने के मौके दिए हैं। प्रश्न संख्या 20 है, आपके अनुसार असली नायक कौन है, मुख्य गायक या संगतकार? तो हम तो मानेंगे कि संगतकार है भाई, मुख्य गायक तो है ही है, लेकिन उसको सपोर्ट, आगे अपनी पहचान को नहीं दिखाना और अपने सारे हुनर को दबा के रखना और एक व्यक्ति को सपोर्ट करना बहुत बड़ी बात होती है, होता है ना। ये सारा काम कौन कर रहा है? संगतकार कर रहा है। संगीत के क्षेत्र में मुख्य गायक को ही नायक माना जाता है, भले ही संगतकार ने उसकी प्रस्तुति को सफल बनाने में जी जान लगा दी हो। वस्तुतः संगतकार भली भांति समझता है कि कार्यक्रम का मुख्य आकर्षण वह नहीं है। सही बात है, मुख्य गायक जो भी महफिल सजी उसका मुख्य आकर्षण कौन है? मुख्य गायक है। वो तो है नहीं ना, उसको कोई सुनने आया है, कोई नहीं आया है। और यहाँ पर मुख्य गायक क्यों मौजूद है? सिर्फ उस मुख्य जो संगतकार क्यों मौजूद है? क्योंकि वो मुख्य गायक को सपोर्ट कर रहा है, बल्कि मुख्य गायक ही है, यानी आकर्षण कौन है? मुख्य गायक। इसीलिए वह हल्की और कमजोर आवाज लगाकर मुख्य गायक की प्रस्तुति में सहयोग करता है।
वह आवश्यकता पड़ने पर उसे विकट परिस्थितियों में भी संभाले रखता है। इस प्रकार संगतकार स्वयं को पृष्ठभूमि में रखकर मुख्य गायक के प्रति पूरे मन से समर्पित रहता है। तो कहने का मतलब है अपने आप को बेस में रखता है और हमेशा आगे बढ़ाने का काम किसको करता है, मुख्य गायक को करता है। तो इसलिए संगतकार की जो भूमिका होती है वो उसे असलियत में नायक बनाती है। प्रश्न संख्या 21 है, संगतकार जैसे व्यक्ति की जीवन में क्या उपयोगिता होती है, स्पष्ट कीजिए। संगतकार यानी कि हमको सपोर्ट करने वाले लोगों की जीवन में क्या जो क्या इंपॉर्टेंस होती है, कितना उपयोगिता होती है, आपको ये बताना है। दूसरा करके संगतकार जैसे व्यक्ति ही संसार की संसार में क्या उपयोगिता है, संगतकार कविता के आधार पर समझाइए। तो यहाँ पर हमें इम्पोर्टेंस समझानी है जो संगतकार जैसे लोगों की भूमिका हमारी लाइफ में रखते हैं। सभी के जीवन में संगतकार जैसे व्यक्ति का अत्यंत उपयोगिता है। हमारे जीवन में भी है, आपके जीवन में भी है, आपके मम्मी पापा के जीवन में भी रही होगी, उनके मम्मी पापा के जीवन में भी रही होगी। मतलब हर व्यक्ति के जीवन में एक संगतकार की भूमिका निभाने वाले लोग उपस्थित रहते हैं। आज जो भी प्रतिभा संपन्न प्रभावशाली व्यक्ति हैं, यानी कि जो बहुत ही ज़्यादा एक अच्छी पोस्ट पे हैं, जिनका बहुत ही ज़्यादा रुतबा है आप मानिए, या आप इसको ऐसे समझिए कि जिनके पास खूब सारा पैसा भी है, तो उनकी सफलता के पीछे केवल उनकी ही मेहनत नहीं है, उसे बहुत से लोगों की सहायता मिलती रहती है, तभी वह अपनी सफलता को बनाए रखता है। तो जैसे हमने बताया कि हम अगर कोई भी चीज़ अचीव करते हैं, कोई भी चीज़ पाते हैं, तो उसमें सिर्फ हमारी मेहनत नहीं होती, हमको सपोर्ट करने वाले लोगों की मेहनत भी उसमें होती है। तो ऐसे जो लोग होते हैं वो हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखते हैं। कभी-कभी देखिए वो हमारा बस ऐसे ही सपोर्ट कर रहे हैं तो हम उनकी इम्पोर्टेंस इतने समझते नहीं हैं। बस एक बार इतना इमेजिन करके देखिए, जो आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं, कुछ दिन के लिए आपकी लाइफ से हट जाएं तो आपको कैसा लगेगा, है ना। जब जैसे घर में हैं, हम आते हैं, खाना बना हमको मिलता है और हमारे कपड़े हमको धुले मिलते हैं, टेबल पे खाना लगा है, हर एक चीज़ हमें अपनी जगह पर मिल रही है, तो उस जो व्यक्ति इस काम को कर रहा है हम उसकी इम्पोर्टेंस को नहीं समझ रहे हैं और उसको हमेशा निगलेक्ट करते रहते हैं। बस एक दिन अगर मम्मा बीमार पड़ जाएं, आपके पास खाना नहीं है, आपके कपड़े नहीं मिल रहे हैं, आपकी चीज़ें नहीं मिल रही हैं, पूरा घर अस्त व्यस्त हो जाता है। सिर्फ उस एक दिन की कल्पना कीजिए जिस दिन मम्मा की तबीयत ठीक नहीं है और मम्मा बेड पर है, तो उस दिन आपको उस मम्मा की उपयोगिता समझ में आ जाती है। तो मम्मा की उपयोगिता क्या है, उस संगतकार जैसी ही है, वो हमारी लाइफ में वैसा ही सपोर्ट कर रही हैं जैसे किसी महफिल में एक संगतकार मुख्य गायक का सपोर्ट करता है। हमें आगे बढ़ाने में मम्मा पापा की बहुत ही ज़्यादा अहम भूमिका होती है जिसे हम समझते नहीं हैं। तो इसको आपको हमने ऐसे समझा दिया तो कि हमारी लाइफ में ऐसे बहुत से लोग हैं, हमारे टीचर्स हैं जो हमें सपोर्ट करते हैं, हमारे दादा दादी हैं, हमारे नाना नानी हैं, मम्मी पापा हैं, ऐसे बहुत से लोग हैं जो हमें अपनी लाइफ में सपोर्ट कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए। उदाहरण के लिए एक गायक को सफल बनाने में सहायक गायकों, वाद्य यंत्रों को बजाने वाले, निर्देशक आदि का योगदान रहता है। अतः संगतकार जैसे व्यक्तियों के बिना किसी भी क्षेत्र में महानतम उपलब्धि हासिल नहीं की जा सकती। तो सिर्फ हम गायन के क्षेत्र में ये, ये नहीं कह सकते कि वहाँ संगतकार, हम किसी भी क्षेत्र में हों, संगतकार हर जगह उपलब्ध रहते हैं और वही हमें सफलतम जीवन देने में सहायक होते हैं। प्रश्न संख्या 22 है, यह कविता संगतकार के अतिरिक्त और किन व्यक्तियों के महत्व को बताने के लिए लिखी गई है? ये संगतकार के महत्व को तो बता ही रही है, और किन को, हमारे जीवन में ऐसे बहुत से उपयोगी लोगों के की इम्पोर्टेंस के बारे में बता रही है जो संगतकार जैसी भूमिका को निभाते हैं। कवि ने संगतकार के महत्व को प्रतिपादित करते हुए दर्शाया है कि वह मुख्य गायक की सफलता के लिए कार्य करता है। इसी बहाने कवि ने उन व्यक्तियों का महत्व बताने के लिए भी ये कविता लिखी है जो अपना महत्व दिखाए बिना दूसरों की सफलता दिलाने में दिन रात कार्य करते हैं। ऐसा मतलब जो हमको सफल बनाने के लिए दिन रात काम करते हैं मगर उस सफलता का श्रेय कभी नहीं लेते। समाज के हजारों लाखों सफल व्यक्तियों की सफलता के पीछे संगतकार जैसे उन व्यक्तियों का ही योगदान है। जैसे युद्ध क्षेत्र में सेनापति के साथ सिपाही, निर्माण कार्य में मिस्त्री के साथ मजदूर, फिल्मों में नायक के साथ छोटे कलाकार व अन्य अनेक लोग होते हैं। तो कोई भी अगर सफल बन रहा है तो वो अकेला सफलता नहीं पा रहा है, उसमें सपोर्ट किसका है, जो बहुत से पीछे उसको लोग सपोर्ट कर रहे हैं। प्रश्न संख्या 23 है, संगतकार कविता का उद्देश्य स्पष्ट कीजिए। अभी जो कविता हमारे सामने रखी, वो कहते हैं ना लाइफ में कोई भी काम बगैर किसी उद्देश्य के नहीं किया जाता, यानी बगैर किसी, अब इसको आप ऐसे आजकल की लैंग्वेज समझ लो कि हम अगर कोई काम करते हैं तो किसी मतलब से करते हैं। उसी तरह अगर कोई साहित्य में कविता या लेख लिखा गया, कहानी लिखी गई, तो उसका कोई ना कोई उद्देश्य होगा। तो उसी तरीके से ये जो मंगलेश डबराल, डबराल जी ने जो हमारे सामने कविता रखी है संगतकार, इसका क्या उद्देश्य है ये बताना है। देखिए क्या है, संगतकार कविता का मुख्य उद्देश्य मुख्य गायक का साथ देने वाले संगीत, संगतकार अथवा नायक के सहयोगियों की भूमिका के महत्व को प्रकाश में डालना है।
इस कविता के माध्यम से कवि यह संवेदनशीलता विकसित करने का प्रयास किया है कि नायक की सफलता में सहायक प्रत्येक व्यक्ति का अपना विशेष महत्व होता है। जैसे कोई भी फिल्म है अगर हिट करती है तो उसका सारा श्रेय जो है वो एक्टर को चला जाता है। तो क्या सारी फिल्म एक्टर नहीं कर डाली है? उसमें एक्ट्रेस नहीं है, उसमें और कोई लोग नहीं है, कोई और नहीं होता है क्या? सभी भाई डायरेक्टर हैं, निर्देशक हैं, स्पॉट बॉय है, कैमरामैन है, आप पीछे टेक्निकल टीम होती है, बहुत सारे लोग होते हैं, सभी का श्रेय होता है। तो यहाँ पर किसी एक को सफल बनाने के पीछे बहुत सारे लोग कार्यरत रहते हैं पीछे। उनके बिना नायक सफलता के चरम बिंदु पर पहुंच ही नहीं सकता है। संगतकारों की विनम्रता मानवीयता का परिचायक है। इसे हमें उसकी कमजोरी नहीं अपितु समर्पण और त्याग समझना चाहिए। अब ये समझें कि भाई नायक जो बोलेगा मैं तो फिल्म का हीरो हूँ, मेरे बगैर काम नहीं चलेगा, अगर वो ये सोचे तो, तो भाई वो नायक को जो अगर कॉस्ट्यूम पहनाई जा रही है जिसकी वजह से वो स्मार्ट लग रहा है, वो भी तो किसी ऐसा बंदा है जो कैमरे के सामने नहीं आ रहा है उसने बनाई है। उसका मेकअप जो है एक मेकअप आर्टिस्ट कर रहा है, उसका हेयर एक हेयर स्टाइलिस्ट बना रहा है, उसको कैमरे पर कैद करने वाला एक कैमरामैन है, उसको डायलॉग देने वाला एक डायलॉग राइटर है। तो उसके पीछे ऐसे बहुत से लोग सपोर्ट में काम करते हैं, तभी कोई व्यक्ति फेमस होता है। तो यहाँ पर उसका सारा श्रेय जो है किसी एक का नहीं, उसको इम्पोर्टेंस समझनी चाहिए जो उनको सपोर्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, संगतकार की हिचकती आवाज उसकी विफलता क्यों नहीं है? जैसे बताया गया उसकी हिचकती आवाज उसकी विफलता नहीं है, क्यों? क्योंकि वो जान के अपनी आवाज को कमजोर बनाए रखता है, उसको दबा कर रखता है, क्योंकि वो नहीं चाहता कि उसकी आवाज मुख्य गायक की आवाज से ऊंची हो। तो यहाँ पर वो जान के दबाता है। तो ये मतलब ये नहीं है कि वो अच्छा गा नहीं सकता इसलिए वो विफल है। वो अगर अपनी आवाज़ को दबा रहा है तो सिर्फ वहाँ पर वो मौजूद है मुख्य गायक को सपोर्ट करने के लिए, अपनी आवाज़ को दबा कर रख रहा है। उसका मेन कारण है उसकी आवाज़ ऊंची नहीं हो, तो ये उसकी विफलता नहीं, मानवता है, उसकी मनुष्यता है, क्योंकि वो सिर्फ वहाँ पर उसको सपोर्ट करने, मुख्य गायक को सपोर्ट करने के लिए मौजूद है। संगतकार की हिचकती आवाज़ उसकी विफलता इसलिए नहीं है क्योंकि संगतकार की आवाज़ ही हिचकिचाहट उसकी कमजोरी को प्रदर्शित नहीं करती। वस्तुतः संगतकार अपनी पूरी आवाज़ से नहीं गाता है। वह नहीं चाहता कि मुख्य गायक से उसकी आवाज़ तेज हो जाए, क्योंकि उसकी आवाज़ तेज होने से मुख्य गायक का प्रभाव क्षीण हो जाएगा। अगर वो तेज गाएगा तो मुख्य गायक का जो प्रभाव अभी पूरी जितने श्रोतागण वहां बैठे उनमें बना हुआ है उसका प्रभाव कम हो जाएगा, क्योंकि लोग जो है संगतकार की आवाज़ को सुनने लगेंगे ना, तो इसलिए उसके प्रभाव को वो कम नहीं करना चाहता है। साथ ही संगतकार के हृदय में मुख्य गायक के प्रति श्रद्धा की भावना भी है, जिससे मुख्य गायक की तुलना में वह अपनी आवाज़ को दबा हुआ रखता है। तो एक वो इज्जत भी है, इस कारण वो अपनी आवाज़ को दबा कर रखता है।
प्रश्न संख्या 25 है, संगतकार की मनुष्यता किसे कहा गया है, वह मनुष्यता कैसे बनाए रखता है? कहने का मतलब है मुख्य गायक से अपने आप को हमेशा पीछे रखना। कोई भी आवाज़, कोई भी तान, कुछ भी जो है वो मुख्य गायक की आवाज़ या तान से ऊंची नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर यही उसकी मनुष्यता है। ऐसा नहीं है कि वो कैपेबल नहीं है, ऊंचा गा नहीं सकता, अच्छा गा नहीं सकता, वो सब कुछ कर सकता है, लेकिन तब भी जान के वो हमेशा अपने आप को पीछे रखता है। क्यों? क्योंकि वो उस महफिल में जो है मुख्य गायक को कमज़ोर नहीं करना चाहता है, इसलिए वो पीछे रहता है। तो ये उसकी एक, हम क्या बोलेंगे, मनुष्यता है उसकी, यही चीज़ है ना, उसको मनुष्यता यही होगी। मुख्य गायक को आगे और स्वयं को पीछे रखना ही संगतकार की मनुष्यता है। संगतकार कभी भी स्वयं को मुख्य गायक से बढ़कर नहीं जताना चाहता। जाहिर सी बात है, वो अगर जताएगा तो फिर महफिल बिगड़ जाएगी ना, तो वो कभी भी अपने आप को कमज़ोर नहीं बताता। इसीलिए वह अपनी आवाज़ को मुख्य गायक से हल्की रखता है। वह चाहता है कि लोगों के बीच मुख्य गायक की प्रतिभा का सिक्का जमा रहे। इसी प्रकार वह अपनी मनुष्यता बनाए रखता है। तो आप वो उसका सिक्का जमा रहेगा, तात्पर्य क्या है कि उसकी आवाज़ को सभी लोग सुनते रहें, वाहवाही करते रहें, इसलिए मुख्य गायक की आवाज़ तेज रहती है और संगतकार हमेशा उसको पीछे से सपोर्ट करता है। यही उसकी मनुष्यता है। वो चाहे तो गा सकता है पर वो गाता नहीं है। तो इस तरीके से इस जितना भी पूरा चैप्टर था फटाफट हमने सारे प्रश्न करा दिए। तो यहाँ पर इस चैप्टर के साथ हमारा काव्य खंड खत्म होता है। अभी आगे गद्य खंड भी है, उसको भी हम करेंगे। तो बुक के हम पूरे इस तरीके से सभी चैप्टर्स के मोस्ट इम्पॉर्टेंट कर लेंगे। तो आपको अभी तक समझ में आ रहा है कि क्वेश्चंस कैसे पूछे जा रहे हैं, आंसर्स कैसे बनाने हैं, सभी कुछ। क्वेश्चंस बहुत हद तक घुमा फिरा कर एक ही, भाई कविताएं ज़्यादा बड़ी तो होती नहीं, टॉपिक एक ही रहता है, उसी पे क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन घुमा फिरा कर बहुत पूछा जाता है। तो बस आपको क्वेश्चन समझना है और उसी हिसाब से आंसर्स बनाने हैं। तो आपको मैं ये बता दूं कि हमारा जो प्लेटफॉर्म है यानी कि Magnet Brains जो है वो आपको 100% फ्री एजुकेशन देता है। ये फ्री एजुकेशन आपको जो भी मिल रही है, ये ऐसा नहीं है कि हम दो वीडियो दिखाएं और उसके आगे की वीडियो के लिए आपसे बोले कि आपको देखना है तो इसके लिए आपको कुछ पेमेंट करना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप दो वीडियो क्या, आप जितने चाहें उतने वीडियो देखिए, कितने कितनी बार ही देखिए, इसके लिए आपको कोई पेमेंट नहीं करना। आप किसी भी क्लास में हैं, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, यहाँ पर आकर आप फ्री में हर एक चीज़ देते हैं, कोई भी पेमेंट नहीं, कोई पैकेज नहीं, कोई कूपन नहीं, कुछ भी आपको नहीं लेना है। यहाँ पर सिर्फ आपको अपना थोड़ा सा समय और एकाग्रता लेकर आनी है और ध्यान से इन वीडियोस को देखना है और अपने सारे डाउट्स को क्लियर करना है।
आपको जब हम ये 100% कह रहे हैं तो ये 100% फ्री वीडियोस जो आपको मिल रहे हैं ये यूट्यूब पे मिल रहे हैं, आपको हमारे वेबसाइट पे मिल रहा है जो आप है magnet brains डॉट कॉम, और साथ ही साथ हमारे ऐप पे मिल रहा है जिसे आप गूगल स्टोर से, जो गूगल प्ले स्टोर है उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आप हमारे वेबसाइट पर और ऐप पर आते हैं तो यहाँ पर आपको जो है ना हर एक चीज़ बड़ी अच्छे तरीके से सिस्टमेटिक ढंग से अरेंज मिलेगी। अब अरेंज का मतलब हो गया आपकी class wise, subject wise, book wise, chapter wise, topic wise और पैटर्न वाइज हर एक चीज़ टोटली अरेंज है। क्योंकि जैसे हम कोई वीडियो देखते हैं तो उसके बाद उसका कनेक्टिंग वीडियो देखने के लिए हमें बहुत इधर से उधर सर्च करना पड़ता है, तब हमें कहीं जाके मिलता है। लेकिन अगर आप इन दोनों जगह पे आते हैं, यानी कि हमारी वेबसाइट और ऐप पे आते हैं, तो सभी अरेंज है। सबसे पहले जब आप यहाँ आएंगे तो आप अपनी जो भी आपका मीडियम है, C B S E English medium, Hindi medium, कोई भी बोर्ड है, आप उसे क्लिक करो। जैसे यहाँ पर दिया गया है C B S E English medium है, N T S E olympiad, C U T, spoken English, C B S E Hindi medium, U P board, Bihar board. तो यहाँ पर आप कहीं पर भी अगर सेलेक्ट करोगे तो जैसे ही सेलेक्ट करोगे सामने आपकी क्लासेस हैं, क्लास सेलेक्ट कीजिए, क्लास सेलेक्ट करते ही आपके सामने सारे सब्जेक्ट्स और बुक्स होंगे। तो जो भी बुक आपको पढ़नी है उसे सेलेक्ट करिए। जैसे ही आपने सेलेक्ट किया उस बुक से संबंधित जितने भी चैप्टर हैं आपके सामने होंगे। अब उसमें जो भी चैप्टर पढ़ना है जब आप क्लिक करोगे तो क्लिक करते ही आपके सामने सारे उस चैप्टर में जितने भी टॉपिक्स हैं उन सभी के वीडियोस आपके सामने हैं। तो जो भी टॉपिक पढ़ना है उसे क्लिक करिए और वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। एक के बाद एक सारे वीडियोस लगे हैं, इसलिए आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना एक के बाद दूसरे टॉपिक के वीडियो को ढूंढने के लिए। तो इस तरीके से हमारा पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि हमारा पहला पैटर्न कंप्लीट होता है। दूसरा पैटर्न हमारा आता है एनसीईआरटी सोल्यूशन, यानी कि चैप्टर के बाद जितने भी क्वेश्चंस और आपकी एक्सरसाइज दी गई हैं उन्हें हम करेंगे किसमें, एनसीईआरटी सोल्यूशन में। बुक में तो खाली क्वेश्चंस दिए हैं, लेकिन हमारे वीडियो में ये विद सोल्यूशन रहेंगे। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पैटर्न आता है आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो हम क्या करते हैं, हमने आपके पूरे चैप्टर का जो है एक वीडियो बना दिया जिसमें हमारे पास सारे उस चैप्टर के mcqs हैं, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो ये पैटर्न कंप्लीट हो गया ऑब्जेक्टिव। अब आते हैं सब्जेक्टिव। तो सब्जेक्टिव जो हमारा टॉपिक रहेगा वो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसमें सारे ही जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे सब मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। क्यों है? क्योंकि इसमें पिछले कुछ सालों के पूछे गए प्रश्न होंगे और साथ ही कुछ आने वाले एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी हैं और सभी सब्जेक्टिव हैं, इनको पढ़ के आप तैयारी कर सकते हो। जब सब कुछ हम पढ़ लेंगे तो इसके बाद हमें रिवीजन की ज़रूरत पड़ती है। तो हमारा एक वीडियो है कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, जिसमें हम पूरे चैप्टर को वन शॉट में कंप्लीट करेंगे और साथ ही कुछ क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। इस तरीके से हमारा कंप्लीट चैप्टर रिवीजन हो गया। अब ऐसा है, हमारे आ जाते हैं एग्जाम। अब एग्जाम के दौरान भी हम आपको अकेला नहीं छोड़ रहे हैं। उस दौरान हम क्या कर रहे हैं, आपका सारा रिवीजन हम करा देते हैं, फिर उसके बाद आपकी प्रैक्टिस के लिए हम आपको सैम्पल पेपर लेकर आते हैं, उसका सारा सोल्यूशन कराते हैं। उसके बाद हम बोर्ड क्लासेस के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेकर आते हैं। तो इस तरीके से पूरा हम रिवीजन करा देते हैं और आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी देते हैं जिनसे आप अच्छे से अपने एग्जाम्स कर सकते हो।
तो ये सभी कुछ जितना भी मैंने आपको अभी तक बताया है ये सभी कुछ फ्री है। आराम से आइए, देखिए, सारे डाउट्स क्लियर कीजिए। तो ये सारी जानकारी हमने आपको सिर्फ इसलिए दी है ताकि आप अच्छे से अपनी पढ़ाई कर सकें, ठीक है ना। तो ये वीडियो तो यहाँ ख़त्म हो रहा है, लेकिन जल्द ही नेक्स्ट वीडियो के साथ आपके सामने उपस्थित होंगे। तो करेंगे आगे के chapter. Thank you for watching, bye bye.